बहुत ही interesting volume based price action trading strategy के ऊपर आज हम लोग डिस्कशन करेंगे। काफ़ी अच्छी तरह से आप इस strategy का यूज़ कर सकते हो किसी भी सेगमेंट पर। अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन को ट्रेड करते हो, स्टॉक को ट्रेड करते हो, करेंसी को ट्रेड करते हो, इवन किसी भी मार्केट में आप ट्रेड कर रहे हो, इस एक सिस्टम का यूज़ आप करो, बहुत अच्छी तरह से आप ट्रेड कर पाओगे एंड यहाँ तक कि आपके स्टॉप लॉस भी बहुत हद तक सेफ होंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के अपने इस ट्रेड एनालिसिस के साथ। हिंद पेट्रो को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले इस स्टॉक को हमने अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था। ये कुछ हाई टाइम फ्रेम के लेवल्स हैं, जैसे कि एक अगर हम रेंज ड्रॉ करें तो एक ये पॉइंट, एक सपोर्ट पॉइंट जिसके नीचे कल मार्केट क्लोज कर चुकी थी एंड नीचे का दूसरा सपोर्ट पॉइंट है जहां तक हमने आज अपने प्रॉफिट्स को बुक किया है। अभी और लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे, इसके अंदर देखिए फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर एक सपोर्ट पॉइंट है। ये अगर कल के मार्केट में यहाँ पर एक स्विंग लगा था, अभी अगर आप स्विंग को मार्क करोगे तो देखिए मॉर्निंग में क्या हुआ है कि फर्स्ट जो कैंडल थी उसी ने अपना ये स्विंग ब्रेक कर दिया था। पहले अपनी हम लोग ट्रेड बुक ओपन करते हैं। तो आज काफ़ी अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूशन था अपना, because one direction का मूव हमको आज के दिन भी मिला था। सो एस्प्रेसो प्री लॉग इन है, so one click log in and यहाँ पर हम लोग सबसे पहले अपनी position book, okay position book open करते हैं। सो ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है 15,900 प्लस का प्रॉफिट था, जो कि एक डिसेंट प्रॉफिट है हमारे intraday ट्रेड एग्जीक्यूशन के अकॉर्डिंग। एंड ऑर्डर बुक आप देखेंगे तो टोटल यहाँ पर जो क्वांटिटीज आप देख पाएंगे 2857 क्वांटिटीज़ को हमने यहाँ पर शॉर्ट किया था मॉर्निंग में। एंट्रीज का जो हमारा लेवल था 274.60 हमारा एंट्री का पॉइंट था। एंड टोटल देखिए हमारा जो बाइंग की क्वांटिटीज थी सारी की सारी एक्टिवेट हो चुकी थी। यहाँ पर पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। सो परफेक्ट। कल मार्केट ने जिस तरह से डाउनफॉल दिखाया था आज उतनी ही अच्छी तरह से रिकवरी दिखाई थी, बट हमारा जो स्टॉक सिलेक्शन का प्रोसेस था हिंद पेट्रो सिर्फ और सिर्फ गिरा। ये पोजीशन बुक ओपन करते हैं। टोटल जो आज का प्रॉफिट है हमारा पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट है, जो कि एक हमारे लिए एक सेटिस्फाइंग प्रॉफिट था। सो पेज को एक बार रिफ्रेश करते हैं। परफेक्ट एंड ओके। और अब चलते हैं अपने charts के ऊपर एंड इस ट्रेड को समझाने की कोशिश करेंगे एंड जिस strategy का हम आज जिक्र करने वाले हैं उसको बहुत ध्यान से, बहुत आराम से और इत्मीनान के साथ समझने की कोशिश कीजिएगा। ये जो strategy है total volume based price action trading strategy है। इसमें वॉल्यूम्स के कुछ बेसिक स्ट्रक्चर्स को हम लेंगे, फिक्स कर देंगे कि हमें इस तरह के स्ट्रक्चर्स volume दिखेंगे हम तभी काम करेंगे। Three plus two trading strategy, यहाँ पर वॉल्यूम्स के जिन स्ट्रक्चर्स की हम बात कर रहे हैं टोटल फाइव कैंडल्स को काउंट करेंगे हम और उन फाइव कैंडल्स के थ्रू ये देखने की और समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे इन वॉल्यूम्स को हमें मार्किंग करनी है और कैसे इन वॉल्यूम्स से रिलेटेड जितने भी प्राइस कैंडल्स हैं उनको रीड करना है। इस सिस्टम में हम लोग टोटल फाइव volume कैंडल्स का यूज करेंगे।
हमारे लिए
इनमें जो सबसे पहली फॉर्मेशन होगी वो होगी हमारी थ्री कैंडल्स की एंड जो सेकंड पेयर हमारा बनेगा वो होगा टू volume कैंडल्स का।
थ्री
इसमें जो फर्स्ट थ्री कैंडल्स का पेयर बनेगा हमारा वो या तो बुलिश होगा या फिर बेरिश होगा एंड जो सेकंड पेयर हमारा बनेगा वो बुलिश या बेरिश कुछ भी हो सकता है। अब इतने से पॉइंट में कंफ्यूज मत होइएगा बिल्कुल भी।
फर्स्ट जो हमारा पेयर बना, चलिए इसकी ड्राइंग करते हैं सीधे हम लोग। ये तो हमारी नॉर्मल मार्केट हो गई। यहाँ पर अब बात करते हैं अपनी फॉर्मेशन की। तो हमारी फॉर्मेशन में फर्स्ट जो पेयर हमारा बना, हमने कहा आपसे फर्स्ट थ्री वॉल्यूम्स के जो हमारे पेयर्स बनेंगे वो बुलिश या फिर बेयरिश कुछ भी हो सकते हैं। जैसे कि ये सबसे पहला जो हमारा पेयर होगा वो इस तरह से होगा, बढ़ते हुए क्रम में एक, दो और तीन। ये याद रखिएगा, एक, दो और तीन, इनका यूज काफी तरह से किया जाता है, तरह तरह से हम इन फॉर्मेशंस का, इन वॉल्यूम्स का यूज करते हैं। उतना डीपली हम डिस्कशन नहीं करेंगे, जस्ट फोकस करेंगे अपनी आज की सिर्फ और सिर्फ इस strategy के ऊपर। अब इसके बाद में जो हमारा सेकंड पेयर बनेगा, इस सेकंड पेयर में जो हमने बुलिश और बेरिश कुछ भी लिखा हुआ है ना, ये कुछ भी हो सकता है। मतलब पहला फिक्स्ड हमारा या तो फिर बुलिश या बेरिश। सेकंड वाला जो होगा, ऐसा नहीं है कि हमारा पहला पेयर हमारा बुलिश बना है तो सेकंड बेरिश बनेगा, या फिर पहला पेयर हमारा बेरिश बना है तो सेकंड बुलिश बनेगा ना। सबसे पहला हमारा पेयर बेरिश बना, कोई बात नहीं, सेकंड हमारा बेरिश भी बन सकता है और बुलिश भी बन सकता है। जैसे कि अगर बुलिश बनेगा हमारा, तो यहाँ पर हमें देखना है कि जो थर्ड वाली volume है, ये थर्ड वाली हमारी volume है, इससे हमारी फोर्थ वाली volume कम होगी, और जो फिफ्थ कैंडल बनी, मतलब जो थ्री पेयर हमारा वॉल्यूम्स का, ये तो कंप्लीट हो गया, और अब जो सेकंड पेयर हमारा बन रहा है उसकी फर्स्ट वाली volume एंड सेकंड volume जो होगी हमारी, ये फोर्थ वाली volume से ज्यादा होगी। इतना याद रखिएगा, फोर्थ volume से ज्यादा मेरी volume बनेगी इस तरह से। टोटल यहाँ पर देखिए हमारे पास क्या हो गया, फाइव वॉल्यूम्स बन गए हमारी, थ्री कैंडल्स का एक पेयर बना और टू कैंडल्स का एक पेयर बन गया। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट एंड सेकंड दो पेयर बन करके रेडी हो गए। अब जैसे इसमें हमने बताया कि ये तो बुलिश फॉर्मेशन हो गई, यहाँ पर अगर हम बियरिश को फॉर्म करेंगे तो बियरिश भी एज इट इज वैसा ही होगा, वन और टू, ये अप में होगा, और जो मेरी फोर्थ कैंडल होगी ये थर्ड वाली कैंडल से कम होनी चाहिए। फोर्थ कैंडल, यहाँ पर देखिए कुछ रूल्स लिख देते हैं, इसको याद रखिएगा। पांच कैंडल्स हैं, इनको याद कर लीजिए, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कहीं पर लिख लीजिए इसको। इतना ज्यादा एक्यूरेट ये वर्क करती है ना, आपको कहीं पर भी ये सारी चीजें देखने को नहीं मिलेंगी। हम सिर्फ इसलिए बता रहे हैं ताकि आप अपनी कैपिटल को बचा सको, लॉसेस को रोक सको, इधर उधर की जो स्ट्रेटजीज है उनको छोड़ करके फिक्स्ड एक सिस्टम पर एक प्रोफेशनल अप्रोच के साथ अगर आप इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हो तो करियर बिल्ड कर पाओ। ओके, वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको जरूर से जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। यहाँ पर हमारी ये फॉर्मेशन होती है कंप्लीट। कुछ रूल्स हैं जिनको फॉलो करना होगा, जैसे कि वन टू थ्री, ये जो क्रम है हमारा कैंडल्स का, ये अप में ही होना चाहिए। अगर इसके अंदर आप कुछ कॉम्प्रोमाइज नहीं करोगे, ये जितने भी रूल्स हमने लिखे हैं एक बार आप इसको पढ़ लीजिएगा, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। ये जितनी भी हमने ड्राइंग्स की है या जो भी लिखा है, ये सिर्फ इसलिए ताकि इजी टू अंडरस्टैंड हो, समझने में कोई परेशानी आपको ना हो। जितने भी, अब देखिए प्राइस का इसमें कैसे यूज होगा। जब फर्स्ट कैंडल्स हमारी रेड होंगी, बियरिश कैंडल्स होंगी, ये एक आइडियल स्ट्रक्चर है, अगर बेरिश कैंडल है हमारी तो हमें जो यहाँ पर मार्किंग अपनी करनी है वो हम स्विंग से करेंगे, यानी कि ये वाला एरिया हम मार्क करेंगे एज अ सपोर्ट, मेरे लिए सपोर्ट पॉइंट होगा। प्राइजेस के अंदर ये जो सपोर्ट पॉइंट है, सिंपल सी चीज है, अगर प्राइस के अंदर ये सपोर्ट ले रहा है तो अगर हमें बाइंग करनी है तो इसी एक रेंज का हमको वेट करना होगा अपने सपोर्ट पॉइंट का, और अगर हमें सेलिंग करनी है तो भी हम अपने इसी सपोर्ट पॉइंट से यूज करेंगे और इन्हीं सपोर्ट पॉइंट का यूज भी करेंगे। सिंपल सी चीजें देखिए, समझने में बहुत आसान है, बहुत ईजी तरह से आप इसका यूज कर पाओगे। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अगर ये फर्स्ट कैंडल्स हमारी बेरिश है तो हम लो मार्क करेंगे, मतलब स्विंग मार्क करेंगे, स्विंग लो मार्क करेंगे। जैसे यहाँ पर हमने देखिए लिखा है draw support line with swing low, या फिर draw resistance line with swing high. अगर स्विंग हाई बना हुआ है उस केस में हम हाई को मार्क करेंगे, बिकॉज यहां पर तो बेरिश कैंडल्स हैं। वहां पर क्या होगा, जस्ट इसका वाइस वर्सा, हमारी ये कैंडल्स बुलिश कैंडल होंगी। तो जिस तरह से हमने यहाँ पर अपना सपोर्ट मार्क किया है उसी तरह से उस केस में हम रेजिस्टेंस पॉइंट को मार्क करेंगे। और अब हमारे लिए हायर टाइम फ्रेम की एक रेंज निकल आई है। अभी एंट्री वगैरह हमें इसमें किस तरह से करें, इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं जो कि हमें और देखने होते हैं फॉर अ कंफर्मेशंस। कई सारे कंफर्मेशंस होते हैं स्टॉप लॉस लगाने के, हमें सेक्टर को भी किस तरह से एनालाइज करना होगा, कई सारे एलिमेंट्स इसके अंदर आपको और ऐड करने होंगे। बट यूट्यूब पब्लिक वीडियो में हम इतना डीप डिस्कशन इसके ऊपर नहीं करेंगे। एंड अभी चलते हैं सीधे charts के ऊपर और charts पर इसको और अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे। charts पर हम शुरुआत करेंगे आज के हम अपने ट्रेड से। हिंद पेट्रो को जहां से हमने ट्रेड किया था वो लेवल कौन सा था, लोअर टाइम फ्रेम पर एंड हायर टाइम फ्रेम पर। और हिंद पेट्रो के बाद में और जो भी स्टॉक हमारा रैंडमली, देखिए काफी सारे स्टॉक्स हैं, रैंडमली कोई भी स्टॉक उठाएंगे और उसके ऊपर हम देखने की कोशिश करेंगे। जैसे हिंद पेट्रो है, ये डेली टाइम फ्रेम है मेरा। यहाँ पर आप कंफर्मेशंस हमें किस तरह से मिल रहे हैं, जब आप वॉल्यूम्स ऑन करोगे तो देखिए यहाँ पर सेम वही स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। हमारे पास तीन वॉल्यूम्स हैं, बढ़ते हुए क्रम में हमारे पास ये तीनों की तीनों वॉल्यूम्स हैं और जो फोर्थ volume है मेरी वो थर्ड से कम है एंड फिफ्थ volume है वो फोर्थ से ज्यादा है। सिंपली हमने क्या किया, यहाँ पर अपना स्विंग लो मार्क कर लिया और कल मार्केट ने हमने भी क्या कहा आपसे कि इस रेंज का हमें वेट करना होगा, बिकॉज अगर आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है और इस मेथड से बेसिकली और ऑब्जेक्टिव होकर के अगर आप इसी मेथड के ऊपर काम कर रहे हो तो आपको इसी एक सिस्टम को फॉलो करना होगा और वेट करना होगा अपनी इस रेंज का। जैसे कि यहाँ पर हमने स्विंग को मार्क किया एंड स्विंग पे प्राइस जैसे ही मेरा कल के दिन क्लोज हो गया था, इसके नीचे प्राइस क्लोज हुआ था एंड आज ये स्टॉक हम देख रहे थे ट्रेड करने। सो सिंपली हमने क्या किया कि मॉर्निंग में आपको एक रेंज ड्रॉ करके दी थी। TELEGRAM CHANNEL अगर आपने मेरा ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। यही वो रेंजेस थी जो कि ड्रॉ करके इसी स्टॉक की हिंद पेट्रोल की हमने मॉर्निंग में शेयर कर दी एंड स्विंग हमने हायर टाइम फ्रेम पर देखा एंड आपसे क्या बोला कि कल के जो पॉइंट्स हैं, कल का ये वाला जो मेरा स्विंग था इसको भी हमने देखा था ट्रेड करने के लिए। जस्ट ये स्विंग है मेरा एंड रेंजेस जब हमने मार्क की तो यहाँ पर भी देखिए आपको सेम फॉर्मेशन देखने को मिलेंगी वॉल्यूम्स की, 1, 2 एंड 3।
ओके, एंड इसके बाद में ये दो कैंडल्स, अब ये जो दो ग्रीन कैंडल्स हैं हमारी, ये ग्रीन भी हो सकती हैं और ब्लैक भी हो सकती है, मतलब बियरिश कैंडल्स भी हो सकती हैं, बट कंडीशन ये है कि मेरा एक स्विंग बनना चाहिए। हायर टाइम फ्रेम पर देखा कि हमने सेम रेंज को किस तरह से यूज किया एंड लोअर टाइम फ्रेम पर भी आप इसी सिस्टम का और इसी मेथड का यूज कर सकते हो। और सिंपली आज हमने अपना ट्रेड करने का यहाँ पर कंफर्मेशन लिया। वॉच लिस्ट में मेरे पास अब ऐसा भी नहीं कि आप किसी भी स्टॉक में ये सारी चीजें लगा दे, आपके पास एक प्रॉपर वे होना चाहिए स्टॉक सिलेक्शन का। आज हमें हिंद पेट्रो को ट्रेड करना है तो हिंद पेट्रो अगर हमें आज के दिन ट्रेड करना है तब हम देखने जाकर के ये फॉर्मेशन हमको मिल रही है। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक में गए इस फॉर्मेशन को उठा करके आप काम करने लगे, नुकसान में आ जाओगे आप। तो एक प्रॉपर वे स्टॉक सिलेक्शन का आपके पास होना चाहिए एंड एक प्रॉपर वे आपके पास एंट्री का होना चाहिए, स्टॉप लॉस लगाने का होना चाहिए, टारगेट्स आपको कैसे बुक करने हैं, अपने सेक्टर को किस तरह से आपको एनालाइज करना है, काफ़ी सारी चीज़ें होती है जब आप ट्रेड करने आओगे तो कुछ एक सिस्टम आपको अपना फॉलो करना होगा, बनाना होगा। एंड यहाँ पर जो हमने अपनी एंट्री ली है 274.60 पर अपनी एंट्री ली थी एंड स्टॉप लॉस के लिए हमने अपनी इस ग्रीन कैंडल के जस्ट हाई पर अपना स्टॉप लॉस रखा था। 274.60 ये हमारा एरिया था स्टॉप लॉस का। और जब आप मॉर्निंग का जो स्विंग हाई इसको देखोगे, लाइक 9:30 की कैंडल का हाई आप देखोगे तो 275.655 यही रेंज थी हमारी स्टॉप लॉस लगाने की। सो स्टॉप लॉस और एंट्री थी। एंड टारगेट्स के लिए देखिए स्पेशली हमने क्या यूज किया था, जब प्राइस ने हमारी रेंज को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया, जैसे कि हायर टाइम फ्रेम पर जिसे एक स्विंग की हम लोग बात कर रहे थे, यहाँ पर देखिए प्राइस इसी एक रेंज से ऊपर की दिशा में चला गया था, ऊपर के डायरेक्शन में चला गया। सिंपली हमें जो टारगेट्स बुक करने थे वो अपनी इस एक रेंज से ही बुक करने थे, अपने इस कैंडल के नीचे। हमने क्या किया था, थोड़ा सा बफर दिया था टारगेट्स बुक करने के लिए, बिकॉज यही वो कैंडल थी जिसने सबसे पहला अपने इस स्विंग को ब्रेक करने की कोशिश की थी, बट यहाँ से वापस प्राइस अपनी रेंज के अंदर चला गया था। अब टारगेट्स के लिए सिंपली हमें किसी सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी, तो देखिए सपोर्ट हमारे लिए सबसे अच्छा जो निकल रहा था 267 का था। दो रुपया थोड़ा सा बफर हमने दिया बिकॉज आरआर के अकॉर्डिंग और जो स्टॉप लॉस वगैरह भी था वो भी हमको अलाउ कर रहा था कि 269 पर हम निकल सकते हैं। हमारा आरआर भी ठीक बैठेगा एंड हमारा जो रेशियो है मनी मैनेजमेंट है वो भी ठीक बैठेगा। तो 269 पर जैसे ही प्राइस आया, आज हमने किसी भी तरह से प्राइस के अंदर ज़्यादा प्रॉफिट लेने की कोशिश नहीं की। प्राइस जैसे ही देखिए यहाँ पर आया था इसके अंदर रिजेक्शन देखने को मिल गए थे, प्राइस वापस से नीचे गिर गया, वो तो बाद में गिरा, हमने यहीं पर अपने प्रॉफिट्स सारे के सारे बुक कर लिए थे। ओके, अब देखिए जो हमने कहा था रैंडमली हम स्टॉक्स देखेंगे, तो अभी कोई भी रैंडमली हम कोई भी स्टॉक नहीं देख लेते हैं, जैसे बीपीसीएल है, चलिए बीपीसीएल आया। अभी आप बीपीसीएल में देखिए कल की मार्केट इतनी गिरी है, सो हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर जाएंगे। हायर टाइम फ्रेम पर आप देखिए वॉल्यूम्स को ऑन कर लेते हैं एंड यहाँ पर कोशिश करिए फाइंड करने की जो फॉर्मेशन हमने आपको बताई थी। ये देखिए ये है ना, यहाँ पर एक दो तीन ये तो कैंडल्स हैं, लेकिन बाद की जो वॉल्यूम्स हैं वो हमारी कम है। अगर हमारी फोर्टीन ऑफ जनवरी की वॉल्यूम्स भी अगर ज़्यादा होती तो विद द लॉजिक हम इस अपनी रेंज को मार्क कर सकते थे। तो यहाँ पर हम इस फॉर्मेशन को मार्क नहीं करेंगे। ओके, एक वैलिड फॉर्मेशन में फाइंड करनी होगी, एक वैलिड फॉर्मेशन ढूंढनी होगी। अब बीपीसीएल में ओके यहाँ पर देखिए सेम फॉर्मेशन जैसे हम लोग पढ़ रहे थे, वन टू थ्री ये तीनों एक्सटेंशंस के साथ में है, तीनों ही बढ़ते हुए क्रम में है। और इसके बाद में जो हमारी फोर्थ volume है वो थर्ड से कम है एंड फिफ्थ volume जो है वो फोर्थ से ज्यादा है। यहाँ पर हमारी फॉर्मेशन होती है कंप्लीट। हमें सिंपली क्या करना है, अपने इस एरियाज के जो स्विंग है हमारे, हम उसको मार्क करें। सो सिंपली आप यहाँ पर इस वाले स्विंग को मार्क करिए, प्राइस जिस रेंज से मेरा गिरा है हमने हाई मार्क कर लिया एंड इस हाई को जब आप मार्क करोगे तो देखिए यहाँ पर कुछ एक रेंजेस हमारी निकल आई। अब इन्हीं रेंजेस का यूज हम हायर टाइम फ्रेम पर करेंगे अपने ट्रेड्स के एग्जीक्यूशन के लिए और सेम पॉइंट ही आपके होंगे जहां से कि आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना होगा। एंड जब जब प्राइस आपका इस रेंज पर आएगा तब तब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। और जो चीज आप हायर टाइम फ्रेम पर देख रहे हो सेम यही फॉर्मेशंस आपको लोअर टाइम फ्रेम पर भी फाइंड करनी है। जैसे कि लोअर टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें फोर्थ volume थर्ड से कम है एंड फिफ्थ volume फोर्थ से ज्यादा है। तो सिंपली जो भी मेरा स्विंग होगा हम यहाँ पर मार्क कर लेंगे। तो हर बार आपका ऐसा ही होगा, maximum of the time first candle है वही आपकी स्विंग हाई बनाएगी। सो इसी एक रेंज को आपको मार्क कर लेना है। आने वाले टाइम में जो आपका रेजिस्टेंस पॉइंट होगा वो ये वाला पॉइंट बन सकता है। और आगे चल करके हम और अगर देखें वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पर भी देखिए जो स्विंग है हमारा वो ये वाला पॉइंट बनेगा। हम इससे एक रेंज को मार्क कर सकते हैं। दो बजकर पैंतालीस मिनट की कैंडल, दो बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल, आप अपना स्विंग हाई मार्क कर लो। ये जो रेंज बनी है आपकी, यही एक रेंज, ये एक पॉइंट आपका बन जाएगा जो कि आपको लोअर टाइम फ्रेम पर या फिर intraday के अकॉर्डिंग आपको लेवल्स निकाल करके दे देगा। बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप हमसे पूछ लीजिएगा, हम आपको उसका रिप्लाई करेंगे। कोई भी रेंज, आपको कोई भी स्टॉक अगर ड्रॉ करना है, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक आया, इसके अंदर अपनी वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन जो भी हमने आपको बताया वो फाइंड करिए। वन टू एंड थ्री, यहाँ पर देखिए वन टू थ्री और आगे की वॉल्यूम्स देख लीजिए, है ना। आप जस्ट इसका स्विंग हाई मार्क कर लो, आपको एक इतना बेहतरीन लेवल मिलेगा जिसके ऊपर कि आप काम कर पाओगे। बहुत अच्छी तरह से ये लेवल्स वर्क करेंगे। जस्ट क्या है, शुरुआत में ज्यादा इसके अंदर एग्रेशन में आकर के ट्रेड एग्जीक्यूट मत कर दीजिएगा, ज्यादा क्वांटिटीज के साथ आप काम कर लो और उसके बाद में फिर थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस, प्रैक्टिस जैसे जैसे आपकी बढ़ती चली जाएगी आपकी क्वांटिटीज इंक्रीज होंगी, बट शुरुआत में एकदम से क्वांटिटीज इंक्रीज मत कीजिएगा। ये ऑप्शन ट्रेड नहीं है कि बिना देखे कुछ भी जस्ट कोई भी strategy हमको किसी ने क्या कुछ भी बताया हमने मार दिया। अभी उसके अंदर हम दो तीन रुपए लेने के लिए तो बैठे थे, बट हमारे पास से बैठे थे एक दो रुपए लेने के लिए, बट they रहे हैं हम दस रुपए पांच रुपए। कोई मनी मैनेजमेंट नहीं, कोई रिस्क मैनेजमेंट नहीं। लेकिन जब प्रोफेशनली, अभी हमने जैसा कहा कि प्रोफेशनली अगर आपको किसी फील्ड में अपना कैरियर बनाना है तो प्रोफेशनली उस फील्ड को देखना भी होगा। एज अ गैम्बलर काम नहीं चलेगा। काफ़ी मेहनत और काफ़ी समय देने के बाद में हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं। वीडियो देखिए एंड कल का जो हमने वीडियो अपलोड किया था लाइव ट्रेड का, आप उसको एक बार ज़रूर देखिएगा। बहुत सारे पॉइंट्स हमने उसके अंदर डिस्कशन किए हैं, डिस्कस किए हैं आप लोगों से। अगर आप उसको पढ़ोगे देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। कल का ट्रेड हमारा लाइव ट्रेड का काफ़ी अच्छा ट्रेड था। TELEGRAM CHANNEL का लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन में, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। काफ़ी बार ऐसा होता है कि यूट्यूब पर हम अवेलेबल नहीं हो पाते हैं, तो टेलीग्राम के थ्रू आप लोगों को हम अपडेट करते हैं। एंड आज की strategy से ही हमने आज के ट्रेड भी एग्जीक्यूट किया था और इस strategy को आप कहीं पर भी किसी भी स्टॉक में लगा दो। लीजिए एक और एग्जाम्पल हम आपको देते हैं, जैसे इंडसइंड बैंक है। चलिए इंडसइंड बैंक आज तो साइडवेज ही रहा है।
कोई और स्टॉक लेते हैं या साइडवेज स्टॉक लेते हैं। जब मार्केट ट्रेंडिंग होती है तो, तो कुछ भी चल जाता है। अभी साइडवेज मार्केट में लीजिए, हम आप, आप यहाँ पर सिर्फ अपनी फॉर्मेशन फाइंड कीजिए। हमारा जो काम है फॉर्मेशन फाइंड करने का, अगर मिलती है तो यहाँ पर अपनी फॉर्मेशन ड्रॉ करें। तो ड्यूरिंग मार्केट हमें कोई भी फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं मिल रही है। अभी जो वॉल्यूम्स गिर रही है, कम हो रही है, इसका अपना लॉजिक होता है, है ना। गिरती हुई वॉल्यूम्स के बाद में प्राइस जब अचानक से वॉल्यूम्स इंक्रीज होती है तो इसका अपना लॉजिक होता है। काफ़ी बार तो ऐसा होता है कि इन वॉल्यूम्स का अगर आप पढ़ने लग जाओ, वॉल्यूम्स को रीड करने लग जाओ ना, तो बहुत सारी चीज़ें वॉल्यूम्स आपको बता देती हैं। जस्ट साइकोलॉजी को बिल्ड करना होगा आपको अपनी। यहाँ पर देखिए कोई फॉर्मेशन को नहीं दिखाई पड़ी है, कोई फॉर्मेशन यहाँ उस दिन नहीं बनी, मतलब आज के ट्रेडिंग सेशन में। अब इंडसइंड बैंक है, यहाँ पर हम कल के लिए देख रहे हैं कि वन टू थ्री फोर, यहाँ पर ये फॉर्मेशन हमारी बनी one two three four five. Just आप यहाँ पर काम कीजिए, जो फिफ्थ कैंडल है वहां तक जो स्विंग हमारा लगा था हम उसको मार्क कर लेंगे। देखिए हमने स्विंग मार्क किया है और उसके बाद में प्राइस के मूवमेंट देखिए, देख कम कम क्वांटिटीज के साथ आप काम करो ना, आपको मजा आ जाएगा इस strategy के अंदर। <laughs> चलिए ज़्यादा स्ट्रेस नहीं करेंगे, एंजॉय कीजिए अपने सिस्टम और इस strategy को, एंड और डीपली सीखिए, बहुत अच्छी तरह से थोड़ा सा मार्केट के ऊपर इन्वेस्ट कीजिए, समय दीजिए, जो भी चीज़ें हम बता रहे हैं उसको और मेहनत के साथ काम करने का प्रयास कीजिए, कोशिश कीजिए। So thank you and we will meet again.